Hello students, आज हम पढ़ेंगे British House of Lords. British House of Lords, वहां की Parliament का उठ्र सदन या दित्य सदन माना जाता है. House of Lords, विश का प्रातिनतम विधाई सदन माना जाता है. ये House of Commons से पहले बना था. ये सदन कुलीन तंत्रिये, शानदार और व्यभव शाली सदन है आर्ट से लगभग सवश पहले तक House of Lords को House of Commons की तुलना में अधिक शक्तियां प्राप्त थीं प्रन्तु धीरे-धीरे हम देखते हैं कि व्रिटेन में लुकतंत का विकास हुआ और जिस तरह से राजा की शक्तियां चंती चली गई, उसी तरह से House of Lords की शक्तियां भी कम होती चली गई और House of Commons की शक्तियां बढ़ती चली गई अब हम देखते हैं कि House of Lords की रचना किस प्रकार होती है इसमें हम ही देखते हैं कि House of Lords की सदस्य संख्या निश्यत नहीं है क्योंकि इसमें समराथ प्रधानमंती की सिफारिश पर जितने नविन सदस्य आवशक समझे नियुक्त कर सकता है समर्धानिक सुधार कानुन 2005 के बाद अब House of Lords में के वल तीन प्रकार के सदस्य सदस्य होते हैं ये सदस्य हैं पहला तो Spiritual Lords रिचर्च आफ इंग्लेंड के 26 बिशप होते हैं इन में एक कैंटर बदी का आर्क बिशप, एक यार्क का आर्क बिशप, एक लंदन का आर्क बिशप, एक डर्हम का बिशप और एक विंचस्टर का बिशप अवशिश शामिल किये जाते हैं शेश 21 इंग्लेंड के चर्चों के वरिष्टी विशप होते हैं इसके बाद हमें देखते हैं कि वन्षगत या लॉड्स टेंपोरल ये दित्य प्रकार के लॉड्स होते हैं ये वन्षानुगत शिष्ट जन है यानि कि वन्ष के आधार पर न्यूगत किये जाते हैं जिनने प ये वन्षगत या लॉड्स टेंपोरल ये वन्षानुगत शिष्ट जन होते हैं जिनने हाउस अफ लॉड्स के न्यूगत आयोक कि सलापन न्यूगत किया जाता है कुछ सदसे साथी पीयरों दोरा निर्वाचित किये जाते हैं और कुछ सदसे राजगराने के भी होते हैं हाउस अफ लॉड्स एक्ट 1999 के तहट सदस्य तका अधिकार केवल बयान में वन्षानुगत पीयरों के लिए प्रतिवन्धित कर दिया गया और इन में से दो महिलाएं भी थी 2019 में लगबख 750 मेंशानों का सदस्य में से बयान में ही हाउस अफ लॉड्स में बैठ सकते हैं इसके बाद हम यह देखते हैं कि जो आजीवन पियर हैं पियर्स अंडर दर लाइफ पियरज एक्ट 1958 के अनुसार सामरागी को प्रधान मंति के परामश पर आजीवन पियर न्युक्त करने की शक्ति प्रधान की है एक्ट में आजीवन पियरों की संख्या भी निधारित नहीं है सामरागी सामाजिक और राजनितिक जीवन के प्रतिश्चित और अनुभवी व्यक्तियों को आजवन पियर निउक्त कर सकती है जिनमें अवकाश प्राप्त प्रधार मंत्री, लोक सदन के अवकाश प्राप्त अध्यक्ष, अवकाश प्राप्त सेनापती और वाय सराय और साहित विध्यान और कला में प्रसिद्धी प्राप्त व्यक्तियों को सामनित प्रधार मंत्री की प्रदान की जाती है इस वाकार आजिवन पियर नियुक्त किये जाते हैं इसके हलावा हम देखते हैं कि लॉट्स ऑफ अपील या कानुनी लॉड़ भी विटेन में हुआ करते थे 2005 तक ये चोथे प्रकार के सदस्य थे जो हाउस अफ लॉड़्स में थे ये अपीलेट जुरिस्टिक्शन एक्ट 1866 के अंतरकत नियुक्त किये जाते थे ये नियाईक कारे करते थे और घरेलू मामलों में अपील के सर्वोच नियाले के रूप में कारे करते थे 30 जुलाई 2009 तक नियुक्त नियाईक कारे किया एक अक्टूबर 2009 से युनाटिट किंग्डन में सारे दिवानी वादों का और इंग्लेंड वैस और उत्री आइलेंड में सारे फौसदारी वादों का यूरिस्टिक्शन सरोच नियाले ने प्राप्ते कर लिया इसके बाद हम देखते हैं कि उनके विश्यशादिकार क्या हैं लॉड्स अब भी उन्हें कुछ विश्यशादिकार प्राप्ते हैं जैसे हाउस और लॉड्स के सवी सदस्यों को भाशन की सदंतिता प्राप्त है उनके दोरा सदन में कही गई किसी भी बात के आधार पर उन और House of Commons के सदसे तो केवल स्पीकर के माध्यम से सामुल की रूप से समराट तक पहुँच सकते हैं, लेकिन House of Lords के सदसे को व्यक्तिकात रूप से समराट से सावजनिक विश्यों पर वात्ता करने का अधिकार है. इसके अलावा, पियर बनाने वाले विधयक लॉट्स अभा में प्रस्थित किये जाते हैं, और House of Commons के सदसे अपने विश्यों शादिकारों का प्रयुक तब तक कर सकते हैं, जब तक संसत का धिशन हो रहा हो. पंतु, House of Lords के सदसे उसके बाद भी कर सकते हैं.